हेलो दोस्तों, अगर आप लोग UPSSSC PET में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो गाइज आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइज आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC PET के पेपर में आपको क्या-क्या लेकर जाना है एग्ज़ाम में, क्या-क्या लेकर जाना है एग्ज़ाम में, क्या-क्या नहीं लेकर जाना है। क्या आपको कोविड रिपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, क्या आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो गाइज़ सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलने वाले हैं। और गाइज़ आपको ये भी बताऊंगा आपको गलती क्या-क्या आप लोग कर सकते हो, वो गलती आपको कभी नहीं करनी है। तो गाइज़ ये वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाली है। ठीक है गाइज़, वीडियो को सपोर्ट करते हुए ज़रूर चलेंगे। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे आपको एग्ज़ाम में सवालों को अटैम्प्ट करना है। आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए चलेंगे, सपोर्ट करते हुए ज़रूर चलेंगे। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो तो गाइज़ नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी UPSSSC PET के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। देख लेते गाइज़ क्या-क्या बातें ज़रूरी है। क्या वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लेके जाना है, वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट, क्या आपको आरटीपीसीआर रिपोर्ट लेके जानी है एग्ज़ाम में। ठीक है गाइज़, सारी जानकारी मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। यह वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाली है। अब वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो गाइज़ जो आपका एग्ज़ाम है UPSSSC PET के एग्ज़ाम सेंटर पर आपको क्या-क्या चीज़ें लेकर जानी है, क्या-क्या नहीं लेकर जानी है, ठीक है, सारी जानकारी मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। एग्ज़ाम सेंटर पर कितने बजे जाना है, कितने घंटे पहले आपको पहुँचना है, क्या गलती आप कर सकते हो, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। UPSSSC PET के एग्ज़ाम सेंटर के लिए ज़रूरी बातें, एग्ज़ाम सेंटर पर क्या-क्या ज़रूरी चीज़ लेकर जाना है वो मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से। एग्ज़ाम सेंटर पर कितने बजे पहुँचना है, क्या चीज़ें नहीं लेकर जानी है, आरटीपीसीआर रिपोर्ट आपको लेकर जानी है या वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लेकर जाना है। देखो गाइस, इन दोनों में से कोई भी चीज़ कंपलसरी नहीं है, आरटीपीसीआर रिपोर्ट और वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। आप लोग वीडियो को सपोर्ट करते हुए ज़रूर चलेंगे। ओके, पहली बार चैनल पे आए हो सब्सक्राइब कर लेंगे। तो गाइस जैसा कि जानते हो आपका पेपर है 24 अगस्त में, दो शिफ्ट में आपका पेपर होगा, पहली शिफ्ट दूसरी शिफ्ट।
ठीक है गाइस, पहली शिफ्ट और दूसरी शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होगा। पहली शिफ्ट आपकी 10 बजे से स्टार्ट होगी और इसमें आपको कितने बजे पहुंचना है, आपको 2 घंटे पहले एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंच जाना है, क्योंकि गाइस 8:30 बजे से आपके एंट्री शुरू हो जाएगी और 9:30 बजे तक आपका गेट क्लोज हो जाएगा। उसके बाद में आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। ओके, 10 बजे से आपका पेपर स्टार्ट है और बिल्कुल ऐसा ही आपकी सेकंड शिफ्ट में भी होगा। 1 घंटे पहले, 1.5 घंटे पहले एंट्री शुरुआत हो जाएगी। और सबसे बड़ी गलती आप लोग क्या कर सकते हो, आपको एग्ज़ाम सेंटर पर गलती क्या नहीं करनी है, गलती मैं आपको बाद में बताऊंगा वीडियो के, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ क्या क्या एग्ज़ाम सेंटर पे आपको 2 घंटे पहले पहुँच जाना है। एक बात तो ये हो गई, एग्ज़ाम सेंटर पर 2 घंटे पहले आपको पहुंच जाना है। ओके, अगले तो गाइज़ आपकी एक डेढ़ घंटे पहले एंट्री शुरू हो जाएगी। ओके, और आपका 9:30 बजे तक गेट क्लोज हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं एडमिट कार्ड। आपको ओरिजिनल जो आपका एग्ज़ाम का UPSSSC PET का एडमिट कार्ड आपने डाउनलोड किया है, तो गाइज़ पेट का जो एडमिट कार्ड है एक तो वो आपको लेकर जाना है एडमिट कार्ड, एक आधार कार्ड या पैन कार्ड या आपका लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस यानी डीएल, इन तीनों में से कोई चीज़ आप एक लेकर जा सकते हो। ओके, आपको एक ब्लू पेन लेकर जाना है, एक ब्लैक पेन लेकर जाना है। ठीक है गाइस, 2 passport size photo, passport size photo 2, ठीक है गाइस, और एक ब्लू पेन, एक ब्लैक पेन, ये चीज़ें आपको लेकर जानी है। ठीक है, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एडमिट कार्ड और एडमिट कार्ड जो आपका होगा, जैसे मान के चलो आप लोग पैन कार्ड की फोटो, पैन कार्ड लेके जा रहे हो ओरिजिनल, तो पैन कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी ले जाना। आधार कार्ड लेकर जा रहे हो, एक आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ले जाना और 2 पासपोर्ट साइज़ अपने फ़ोटो लेके जाने आप लोगों को। और आप गलती क्या कर सकते हो वो भी बता रहा हूँ, और क्या आपको एग्ज़ाम में नहीं लेकर जाना है। ठीक है, ये चीज़, ये जानकारी आपकी हो गई। और मैंने क्या बताया, कोविड रिपोर्ट, कोविड रिपोर्ट और आपका क्या वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट, इन दोनों में कोई भी चीज़ कंपलसरी नहीं है, लेकिन अगर आप अपनी सेफ्टी के लिए लेकर जाना चाहते हो ले जा सकते हो। ओके, लेकिन ये चीज़ें ज़रूरी है, पैट का एडमिट कार्ड, आधार कार्ड या पैन कार्ड या डीएल, एक ब्लू पेन, एक ब्लैक पेन, 2 पासपोर्ट साइज फ़ोटो। ओके, अब बात कर ले तो क्या क्या चीज़ आपको एग्ज़ाम में लेकर नहीं जानी है। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपको एग्ज़ाम में लेकर नहीं जाना है। अभी आपको ये भी बताऊंगा क्या आप लोग गलती कर सकते हो, ये आपको एग्ज़ाम में नहीं लेकर जाना है। ठीक है गाइज, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, कोई भी कैलकुलेटर, और गाइस कोई भी स्मार्टफोन, स्मार्टफोन या स्मार्ट कोई भी घड़ी, स्मार्ट वॉच, ये चीज़ें आपको एग्ज़ाम में नहीं लेकर जानी है। तो गाइस देखो, अगर आप लोग एग्ज़ाम सेंटर पे 10 मिनट पहले पहुंचोगे, अगर आप लोग एग्ज़ाम सेंटर पर 10 मिनट पहले पहुंचोगे तो गाइस आपका टेम्परेचर बढ़ा होगा बॉडी का, वहाँ पर आपको मशीन से उसमें टेस्ट किया जाएगा। अगर आप लोगों का टेम्परेचर बढ़ा जा बढ़ा रहेगा तो गाइस वो आपको घुसने नहीं देंगे, इसलिए आपको 2 घंटे पहले एग्ज़ाम में पहुंचना है। फिर आपको वो बोलेंगे कि आप लोगों को बुखार है, आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, तो इसलिए 2 घंटे पहले पहुंचेंगे। ये गलती आप लोग कर सकते हो, ठीक है गाइस, ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, ये गलती किसी भी हालत में आपको नहीं करनी है। आपको 2 घंटे पहले पहुंचना है। अगर आपका टेम्परेचर बढ़ा हुआ मिला तो एग्ज़ाम सेंटर पर आपको वहां पर एंट्री नहीं दी जाएगी। अब मैं बात कर लेता हूं आपको सवाल कैसे अटैम्प्ट करने हैं। गाइस 50 नंबर की आपकी जीके है, 10 नंबर का करंट अफेयर है और आपकी 40 नंबर का जीके जीएस है। सबसे पहले इसी पोर्शन को करना, क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट पोर्शन है। ये आप लोग इतना इजी पेपर आपका आएगा, इतना इजी पेपर आएगा। अगर आप कट ऑफ के बारे में जानना चाहते हो, मैं नीचे लिंक दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, अगर आप लोग कट ऑफ के बारे में जानना चाहते हो। 10 नंबर का करंट अफेयर, 40 नंबर का जीके जीएस, इसमें से आप लोग आराम से 45 से 46 नंबर का अटैम्प्ट करके आ सकते हो आराम से, अगर आपने थोड़ी सी भी पढ़ाई की है। रही मैथ की बात, मैथ आपका आएगा 25 नंबर का, 5 नंबर का अर्थमेटिक, अर्थमेटिक में से आप लोग 4 नंबर का आराम से कर लोगे और बहुत ही आसान आपका डीआई आएगा, यानी सांख्यिकी विश्लेषण, डीआई डेटा इंटरप्रिटेशन, ये भी आपके एग्जाम में आएगा। ओके गाइस, ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी है। अब बात कर लेता हूँ मैं आपके 5 नंबर की रीजनिंग आएगी, 5 नंबर का आपका अर्थमेटिक आएगा, ओके, और आपका क्या बचा, हाँ हिंदी भी आएगा आपका, 15 नंबर का हिंदी आएगा। हिंदी काफ़ी आसान आएगा आपका, टेंशन मत लेना, वही सवाल पहले करना जो सवाल आप लोग आराम से कर सकते हो। और गाइज मैं आपको कट ऑफ के बारे में भी बता दूंगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आपको मैंने ये भी बता दिया कैसे आपको सवाल को अटेम्प्ट करने हैं। पहले जीके जीएस करना, फिर 5 नंबर की रीजनिंग कर लेना, 15 नंबर का हिंदी कर लेना, बाद में मैथ करना आप लोग। इतना अटैम्प्ट करने के बाद में आप लोग फिर मैथ करना। अगर आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट करके मुझे बताएंगे। अगर वीडियो पसंद आए नीचे लिख देंगे नाइस वीडियो, और वीडियो को लाइक करके जरूर जाएंगे। किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करो, ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लेंगे और कट ऑफ का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइस सारी बातें मैंने आपको बेहतरीन तरीके से बता दी है, ठीक है। सब्सक्राइब करके जाएंगे और वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे।
ठीक है गाइस, धन्यवाद।